जी प्रणाम, स्वागत है आपका Sach Bihar में और हमें सुमित कुमार अभी The Platform coaching centre में है और रेलवे के तैयारियों के लिए अग्रणी माने जाने वाला पटना का कोचिंग सेंटर है। नवीन सर से कई बार बात हुई है ग्रुप डी रेलवे से संबंधित, अभी भी बात करने इस संदर्भ में आए हैं कि ग्रुप डी का आपको मालूम है नोटिफिकेशन आरआरबी का रिजल्ट के बाद 12 दिसंबर से फिजिकल की वो मतलब एग्जाम फिजिकल शुरू हो जाएगा। तो क्या इतना जल्दी फिजिकल कर पाना एक स्टूडेंट के लिए संभव है, नहीं है, या और किस तरह से किनको फील्ड पे जाना चाहिए, यही सारे सवाल है जिसको लेकर हम नवीन सर के पास पहुंचे हैं। स्वागत है सर Sach Bihar में।
धन्यवाद। जितने भी छात्र देख रहे हैं, बहुत गंभीर मुद्दा है, इस पर टिप्पणी जरूरी है। एक्चुअली मैं जिस तरीके से सारे छात्रों को पता है, जब 12 जनवरी को पीटी का डेट निर्धारित कर दिया गया है और ये भी निर्धारित कर दिया गया है कि फरवरी मार्च में बच्चों का मेडिकल भी हो जाएगा। तो इतना मोशन में आ गई है रेलवे कि ये कहीं ना कहीं बच्चों को भी यहाँ पर कभी-कभी परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। सबसे ज़्यादा दिक्कत उनको है कि क्या करें क्या नहीं करें, क्योंकि मालूम है कि 24 दिसंबर से 12 जनवरी के बीच में मात्र 18-19 दिन का समय बचता है। तो फिजिकल की तैयारी जो कि एकदम लास्ट मोमेंट की तैयारी है और उसमें से 1,03,000 बच्चों को लिया जाना है 3 लाख प्लस रिजल्ट में से, तो और फिजिकल में प्रायः ही देखा जाता है कि जो बच्चे अचानक फील्ड जाना स्टार्ट करते हैं उनको टेक्निकली भी बहुत दिक्कत होती है। कभी पैर में मोच आ गया, कभी घुटना में परेशानी बढ़ गया, फिजिकली कहीं दूसरे अंग प्रभावित हो गए या अपना मोशन नहीं बना पा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है।
ये भी है सर, अभी ठंड का समय है, कई लोगों के लिए मुश्किल होता है फील्ड पहुंचना।
हाँ हाँ, बिल्कुल मुश्किल होता है। तो मेरा उन बच्चों से कहना है, कल से ही एकदम फिजिकल में के लिए आपको स्टार्ट कर देना चाहिए अपना तैयारी, और कोशिश करें कि दोनों टाइम में अगर संभव है तो दोनों टाइम में फील्ड जाना स्टार्ट करें। और सबसे प्रमुख बात ये होगी कि जितना कम समय है कोई फिजिकल एक्सपर्ट के मदद से अगर आप फिजिकल की तैयारी करें तो आपके लिए टेक्निकली और बेहतर हो सकता है।
टेक्निकली बेहतर होगा, आपको चोट नहीं आएगी या किसी तरह के और चीज़ें दिखते नहीं आएगी। लेकिन सर दो बात होता है, एक जल्दी और एक जल्दीबाजी। जल्दी रिजल्ट देना अच्छा बात है, लेकिन इस जल्दीबाजी से स्टूडेंट को इतना कम समय मिलना फिजिकल तैयारी के लिए, क्या ये उचित है या और मिलना चाहिए था थोड़ा?
नहीं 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 नहीं, बहुत चीज़ें हैं वो आपके आपके बस की बात नहीं होती है।
हम्म।
और जैसा भर्ती बोर्ड करेगी, जैसा रेलवे भर्ती सेल करेगी, आपको उसके दिशा निर्देश को मानना ही पड़ेगा, वहाँ आपका कुछ नहीं चलता है।
हम्म।
तो इसलिए आपको हर परिस्थिति के लिए तैयार रहना पड़ेगा, हर परिस्थिति के लिए कोई एक्सक्यूज वहाँ काम आपका नहीं करेगा। इसलिए आपको पता है कि रिजल्ट होगा, फिजिकल उसके बाद होना है, हम क्यों नहीं पहले से तैयार रहेंगे।
हम्म।
इसलिए आप किसी को ब्लेम इस मामले में नहीं कर सकते हैं, अपना तैयारी ही कंटिन्यू आप कर सकते हैं, यही ऑप्शन आपके पास है।
शुक्रिया सर। बाकी किसी भी और अपडेट के लिए एजुकेशन से संबंधित या कुछ किसी भी भर्ती प्रक्रियाओं से संबंधित अगर आपको कोई सवाल हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम ज़रूर ये आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। देखते रहिए Sach Bihar. नमस्कार।